This is an IndiPodcaster production.
Postman साहब, तुझे आंचल की छाया, हाड़ मांस की काया देने वाले भी ऐसे ही छातियां कूटे। दयाराम के माथे पर पसीना आ गया। उसे लगा जैसे सैकड़ों गिद्ध उसके इर्द गिर्द आ बैठे हैं। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कहानी और आपके पैगाम का सिलसिला जारी है। 131वें कहानी अकबरी लोटे के लिए चित्रांश सिंह हमें धन्यवाद करते हुए कहते हैं कि उन्हें कहानी बहुत पसंद आई। आप भी यूं ही लिखते रहिए। वैसे क्या आपने ये गाना सुना है? डाकिया डाक लाया, डाकिया डाक लाया, डाकिया डाक लाया, डाकिया डाक लाया, खुशी का पैगाम कहीं कहीं दर्दनाक लाया, डाकिया डाक लाया, डाकिया डाक लाया। और सुनकर उन दिनों को याद किया है जब हम डाकिए का इंतजार करते थे कोई भी संदेश पाने या ले जाने के लिए। हमारी आज की कहानी न सिर्फ उस समय की याद दिलाएगी बल्कि एक पोस्टमैन की जिंदगी का भी पहलू समझाएगी। हमारी आज की कहानी का नाम है पोस्टमैन, जिसे लिखा है sailesh matiyani जी ने। sailesh matiyani आधुनिक हिंदी साहित्य जगत में नई कहानी आंदोलन के दौर के कहानीकार एवं प्रसिद्ध गद्यकार थे। उन्होंने बोरीवली से बोरी बंदर तथा मुठभेड़ जैसे उपन्यास, चील अर्धांगिनी जैसी कहानियों के साथ ही अनेक निबंध तथा प्रेरणादायक संस्मरण भी लिखे हैं। उनके हिंदी साहित्य के प्रति प्रेरणादायक समर्पण व उत्कृष्ट रचनाओं के फलस्वरूप आज भी उत्तराखंड सरकार द्वारा उत्तराखंड राज्य में पुरस्कार का वितरण होता है। इनके बारे में और जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.piyushagarwal.com पर जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी का सफर। पोस्टमैन sailesh matiyani. लिफाफे के बाहर पता यूं लिखा हुआ था, सोस्ती श्री सरी बोपना, श्रीमान ठाकुर जसोत सिंह नेगी, गांव प्रधान कमस्यारी गांव में, बड़े पटबांगण वाला मकान, खुमानी के बोर्ड के पास पता ऊपर लिखा, पोस्ट बेनीनाग, पास पतना ठाकुर उन्हीं जसोत सिंह नेगी को जल्द से जल्द मिले। भेजने वाला उनका बेटा रतन सिंह नेगी, हाल मुकाम मिलिटर क्वार्टर देहरादून, पोस्ट जिला वही, क्योरो 56 APO battalion number KB2 339 sepoy number.
भेजने वाले के पते में से कई शब्द कटे हुए थे। पाने वाले का पता इस तरह लिखा गया था कि केवल टिकट ही पते की लिखावट से बचे थे, जो लिफाफे पर जगह जगह चिपकाए गए थे। पोस्टमैन ने हंसकर पूरा पता प्रधान को सुनाया तो जसोत सिंह सगर्व बोले, आंखें उघाड़ देने का यही तो फ़ायदा। जिद करके बेटे को पिरमरी तक पढ़ा ही दिया मैंने। <laughs> नहीं तो रतनुबा की माँ कहती थी कि अंगूठा लगाने से जब काम चल जाता है तो कौन वक्त और पैसा गवाए। <laughs> मनी ऑर्डर में अंगूठा लगाओ तो उतने ही पैसे मिलने वाले ठहरे, दस्तखत करके दो तो उतने ही। मैंने सोचा चार आखर बाच ले तो ठीक रहे, आखिर बिरमा जी ने विद्या बनाई किस लिए ठहरी। चिट्ठी हाथ में लेते हुए प्रधान ने आवाज़ दी, अरे बहू, पोस्टमैन साहब के लिए दरी तो डाल दो, चा तंबाकू पिला। फिर दयाराम की ओर मुड़कर बोले, त्याड़ी पोस्टमैन तो शहर चले गए, तुम नए ठहरे, फिर भी अपने ही ठहरे। लो, पढ़ के सुना दो जरा चिट्ठी। रतनुआ घर पर होता तो खुद पढ़ के सुना देता। क्या कहे साहब, लड़का क्या था, पढ़ने में जबरजंड था, सारी किताब तो उसे मुखागिरी याद रहती। वह तो मोतीराम मास्टर से अदावत हो गई, सो दर्जा चार में ही तीन साल रख दिया। क्या आदर कुशल लिखा है साहब। दयाराम ने दरी पर बैठते हुए लिफाफा खोलने के बाद पढ़ना शुरू किया। सस्ती सिरी सरबोपना, पूज्य पिताजी का पांव पकड़ी, पै लागन बार बार कबूल हो और आशीर्वाद चिरंजीवी रहे। ऐसे ही काका जमुना सिंह जियो वह दाजियो खड़क सिंह को भी बार बार पै लागन पहुंचे। नाना तिनान के सिर पर हाथ धर के आशीर्वाद पहुंचे। पटवारी साहब को मेरी दोनों हाथ जोड़ी जय हिंद पहुंचा देना। खेती बारी की, गांव पट्टी की समस्त आदर कुशल भेजना। पोस्टमैन साहब खिमांद त्याड़ी जी को भी पहलागन बोलना कि जल्द से जल्द पता लिफाफे पर लिखा आपके खत पास पत्र मिले, मेरे नाम से रतन सिंह नेगी करके भेज देवे। जरूर जरूर। आपका बेटा चरण तल असीस पावे, रतन सिंह नेगी थीरी थीरी नाइन। एक बात याद आ गई, छोटे भाई आनंद सिंह को मेरे हाथ की सिर घरी आशीर्वाद पहुंचे, उसकी शादी की कोशिश करना। जाति पाति को बहुत भेद क्या करना, भगवान की सृष्टि एक सरीखी हुई। ठाकुर चेत सिंह की बेटी को टीका लगा लेना, नाक नकस की भली होवे देखना। बाकी क्या लिखूं, आप खुद समझदार हुए। चरण सिंह सरजू से बोल देना, बहू को मेरे घर आने पर मौत पहुंचावेंगे। सास ससुर दोनों के चरण तल आशीष पावे। आपका बेटा रतन सिंह नेगी थ्री थ्री नाइन। आजकल यहां सर्दी का मौसम, बहुत गिर रही बर्फ। ड्यूटी जमादार आवाज देता, बूट में पॉलिश लगा लूं, टेम हो गया फॉलन होने का। बाकी लिखना शाम को जी।
दयाराम ने पन्ना पलटते हुए कहा, इस तरह तो इतना ही लिखा, दूसरी तरफ़ देखूँ, इधर लिखा है, बाकी क्या लिखूं, आप खुद समझदार हुए, छुट्टी पर साल भर बाद आऊँगा, ववारियों को घाघरे पिछौड़े बनवा लेना, माताजी और अपने लिए अल्मोड़ा से तंबाकू की असली पिंडी बनवा लेना, हीरालाल मोतीलाल के यहाँ से, और आते नौरते में गोल देवता के मंदिर में मेरे नाम के दो बोकिए ठोक देना, मेरे जोल हाथ गोल देवता के दरबार में कर देना, यहाँ कुशल अच्छी है, तहा कुशल परमपिता परमेश्वर से नेक चाहता हूँ, चरण तल आशीष पावे, आपका बेटा वही ऊपर खुलासा दिया हुआ है। चिट्ठी समाप्त कर दयाराम उठकर आगे के घरों की ओर बढ़ गया। कमस्यारी गाँव से पोस्टमैन दयाराम लौटा तो संध्या हो गई। ब्रांच पोस्ट ऑफ़िस बेनीनाग में पोस्टमैन था, नया नया नौकरी पर लगा था। हाई स्कूल पास करने के बाद बेकार पड़ा था। उसके पिता हरकारे की ड्यूटी करते थे। उन्होंने ही शहर पोस्टमास्टर के यहाँ चातुर्मास भर दही की ठेकिया और ककड़ी लौकी के बोरे पहुँचाने के बाद बेटे को यह पोस्टमैनी दिलाई थी। हफ़्ते भर में दो बार दयाराम ड्यूटी पर कमस्यारी और उसके निकटवर्ती गाँव में जाता। आज वह दूसरी बारी वहाँ गया था। गाँव के लोग बड़ा सत्कार करने वाले थे। जब किसी का मनी ऑर्डर आता और दयाराम उसे देता तो वह उसको तिलक लगाता और दक्षिणा देता। मनी ऑर्डर आने पर कई लोग गाँव के आसपास के पहाड़ी टीलों पर बने देवी, गंगनाथ, गोल, हरू, सैम या भूमिया के मंदिर में दिया जलाने जाते और मनी ऑर्डर की रसीद को बताशों के साथ वहीं चढ़ा आते कि हे परमेश्वर, मनी ऑर्डर ऐसे ही आते रहे, गोट की गाय भीतर के पुरख देवता ऐसे ही दाहिने होते रहे। अपनी खाकी वर्दी पहनकर खाकी झोला कंधे से लटकाए दयाराम पोस्टमैन जब गाँव में जाता तो जिस घर के समीप भी पहुँचता, उखल कूटती औरतें मूसल रोक लेती, दूध दूहने वाली उत्सुकता और हड़बड़ी में थन और उंगलियों के बीच का संतुलन खो बैठती और एक धार तौली में धोती तो एक धार ज़मीन में बिखेर देती। बच्चे फलों के मौसम में पधारे हुए बानरों की तरह उझकने शुरू हो जाते और बूढ़ों के हाथ में चिलम की नली थमी रह जाती। सबकी जबान पर एक ही बात होती, पोस्टमैन सैप। लड़ाई का जमाना, कुमाऊं के अधिकांश बेरोजगार जवान बेटे पलटन में भर्ती हो गए थे। आर्थिक व्यवस्थाओं ने उन्हें अपने परिजनों, अपनी धरती पार्वती से विलग होने को बाध्य किया था। दयाराम जब जंगली रास्तों से गुजरता तो उसे पहाड़ी औरतों के व्यथा भरे विरह गीत सुनाई पड़ते, जिनमें वे अपने पलटन वाले स्वामी को याद करती। जिस तरह के जोड़ मारती वो हिटलर को गालियाँ देती और उसकी चुनौती जनेऊ को पत्थरों पर रखती।
उसके मुंह साल का नवानन नहीं लगने का शाप देती। लगता उनके हाथों की दरातियों और लाम में कोई बहुत ज्यादा फासला नहीं। हालांकि भारत आजाद हो गया और विश्व युद्ध को खत्म हुए तथा हिटलर को मरे बरसों बीत चुके थे, लेकिन इनके लिए अभी भी लड़ाई का नायक हिटलर ही था। दयाराम अक्सर देखता कि जहां भी वह पहुंचता है, पलटनिया स्वामी वाली हर औरत हिरन किसी आंखें और खरगोश के से कान बना लेती है। दयाराम की ओर वे ऐसे देखती हैं जैसे कोई लाम से पधारा हुआ फरिश्ता हो। कंधे पर के खाकी झोले और जेब में खौसी कलम से लगता जैसे वह उनके सौभाग्य दुर्भाग्य का विधाता हो। वह लिफाफे या मनी ऑर्डर की जगह कहीं तार ले आए तो एक माथे का सिंदूर पोंछता, दो हाथों की चूड़ियां टूटती और गांव भर में मातम का गिद्ध अपने मनहूस डैने पसार देता। दयाराम को मुआवनी गांव की बात याद है। एक तार वह ले गया था। धन सिंह बिष्ट का बेटा मारा गया था पलटन में, कश्मीर की लड़ाई में। तार दयाराम ने खुद पढ़ के सुनाया था और उसकी जान खतरे में पड़ गई थी। धन सिंह की बहू बिजली की चपेट में आई हुई सी मर्मातिक चीखे मारती, दराती लेकर दयाराम को मारने दौड़ी थी। मर जाए पोस्टमैन, तेरा पालने पोसने वाला जिसने तुझे ऐसे कुकर्म सिखाए। तेरी माँ बहनों के काले चरियों क्या पहले ही टूट चुके कि यह पापी तार मेरे घर वज्र गिराने को लाया? अरे तेरे गोट का बैल गांव का प्रधान मर जावे, जैसा जहंदी तार तू मेरे घर पहुंचाया, गोल देवता के थान में बकरे काटू जो कोई तेरे घर भी ऐसा ही तार पहुंचा आवे।
और फिर उसका वह मर्मवेधी रुदन, करुण विलाप और बात बात पर छाती कूटना, उल्टी हथेलियों में माथा ठोक ठोक कर गालियां देना।
पोस्टमैन साहब तुझे आंचल की छाया, हाड़ मांस की काया देने वाले भी ऐसे ही छातियां कूटे।
दयाराम के माथे पर पसीना आ गया। उसे लगा जैसे सैकड़ों गिद्ध उसके इर्द गिर्द आ बैठे हैं। जब वह डाकिए की नौकरी के लिए घर से कस्बे को चला था, मां ने उसे छाती से चिपटा लिया था।
मेरे लाल, आज मेरी छाती का पत्थर हटा। मैं डरती थी कहीं तू भी पलटन में भर्ती ना हो जाए। जाने कहाँ भड़ाम बम फूट पड़े, जाने कहाँ से तड़ाम गोली आ लगे। सरकार के थान में बलि चढ़ाने की नौकरी ठहरी, लेकिन जब जिंदा थे तो इतना जरूर कहते थे, तेरे बाप की पोस्टमैनी की नौकरी में कोई खतरा नहीं।
दयाराम की आंखों में आंसू आ गए। कितना ममत्व भर दिया है ईश्वर ने मां के मन में, जैसे कि जंगल में वनस्पति, खेतों में अन्न या कि नदियों में पानी। आज यह धन सिंह की घरवाली रुदन मचा रही है और उस दिन विधवा होने वाली भागुली भी तो अपने छोटे मोटे बालकों की दुहाई दे रही थी।
कौन सिर को छत्र पीठ को आधार देगा रे?
मेरे छोटे छोटे बालकों को कौन पलटन से छुट्टी में आके बिस्कुट और बिलौत मिठाई खिलाएगा मेरी गोदी के छौनों को? हाय, पोस्टमैन तुझे दूध पिलाने वाली की छाती फट जावे। दयाराम कहना चाहता था, मुझे क्यों गाली देती हो दीदी? मैंने तो तुम्हारे स्वामी को गोली नहीं मारी। पर कह वह कुछ भी न पाता था। धन सिंह की घरवाली के करुण विलाप के आगे उसकी वाणी मूक हो गई थी। चोरी करते हुए पहली बार में ही रंगे हाथों धर लिए गए नौसिखिए चोर किसी फजीहत भुगतने के बाद वह सीधे कस्बे को लौट आया था। कई दूसरे घरों की डाक तक झोले में ही पड़ी रह गई। तब से गनीमत है कोई तार नहीं आया था, पर वह ब्रांच पोस्टमास्टर जी की साटिंग को अकूल दृष्टि से देखता रहा था। आज सोमवार था, कमस्यारी गाँव की तरफ़ जाने की पारी थी। ब्रांच पोस्टमास्टर पांडे चिट्ठियाँ छाट रहे थे और दयाराम कुछ खोया खोया सा डाक थैले में भर रहा था कि सहसा वह बिच्छू के कांटे सा चिहुक उठा। उसकी तरफ़ पोस्टमैन पांडे तार का एक लिफाफा बढ़ा रहे थे। तार का पता था जसोत सिंह नेगी, विलेज कमस्यारी। दयाराम का कलेजा कांप उठा, वह विचलित हो उठा। पोस्टमास्टर पांडे ने पूछा आ, क्या बात है दयाराम बेटे? ख्याली राम पांडे बड़ी उम्र के हो चले थे। दयाराम उनकी इज़्ज़त करता था। वह दयाराम को बेटे की तरह प्यार करते थे। स्नानम ध्यानम पुंडरी काक्षम सर्व पाप हरो हरे वाले पंडित हुए। एक उजालापन था उनके व्यक्तित्व में। दयाराम अपनी हड़बड़ी को ढांपता हुआ थोड़ा चतुराई से बोला आ, कुछ कुछ नहीं पांडे काका जी आ, कल से कुछ तन ठीक नहीं सा मालूम पड़ रहा। रात झिमझिम पानी बरसा लगता मेरे को कुछ जुखाम हो गया। वह कोशिश करके अपनी नाक सिनकने लगा। अरे तुम मत जा आज ड्यूटी पे। कमस्यारी की तरफ़ तो बड़ी तेज ठंडी हवा बहती है, कहीं निमोनिया ना हो जावे। रात क्या खुले में सो गया? आ काका जी, खुले में तो नहीं सोया, मगर खिड़की दरवाजे साले खुले रह गए। कुछ चणक मणक जैसी शरीर में कुछ एक दिन पहले से ही हो रही। जाने की हिम्मत इसलिए भी नहीं पड़ रही कि कमस्यारी वजियाणी का इलाका ठहरा, वहाँ दोपहर तक तुशियार रहने वाला हुआ, लेकिन तार जो है। अच्छा ऐसा कर, तू आज दुकान पर रह, टिकट लिफाफों के पैसे गले में डाल देना और सौदा बिके तो वो पैसे अलग रख देना। बीड़ी के बंडल नौ पैसे से कम में ना देना, तुझसे मैं आठ ही लिया करता हूँ। और उन्होंने दयाराम वाला खाकी झोला अपने कंधे पर डाल लिया। खमस्यारी के पास वाले गाँव रत्न्यारी में मेरी ससुराल है। अच्छा है, तेरी चाची को भी लेता आऊँगा और डाक भी निपटाऊँगा। भला तू कब तक सेकेगा मेरे लिए रोटियाँ?
अपनी दुकान में ही ख्याली राम ब्रांच पोस्ट ऑफ़िस भी चलाते थे। वर्षों से पोस्ट मास्टरी और खिरची मिर्ची की दुकानदारी करते करते पांडे जी के लिए इन दोनों कामों में कोई खास फ़र्क ही नहीं रह गया था। दयाराम को याद आया, परसों जब तक जसौत प्रधान के घर चिट्ठी पढ़ रहा था, प्रधान की बहू बेर बेर कनखियों से हेर रही थी। कितना कौतूहल था उसकी आँखों में, कैसा छौ छलक रहा था, कितना दूध शक्कर डाल लाई थी वह चाय में। लियो पोस्टमैन साहब। दयाराम को लगा कोई हल्के से उसके कानों में कुर्रा गया। लियो पोस्टमैन साहब। उसे बड़ी व्यथा हो आई और आज तार आया है। कहीं लड़ाई में रतन सिंह नेगी और दयाराम की आँखों के सामने अंधेरा सा छा गया। धुंध की परतें जैसी बैठती गई पुतलियों में। उसे लगा रतन सिंह की घरवाली ख्याली राम पोस्टमास्टर को दराती से चीरने विलाप करती हुई दौड़ रही है। जिसने तुझ बुढ़वा को छाती का दूध पिलवाया, उसकी छाती फट जावे पोस्टमैन। जिसने दोपहर बीतने को आई तो न जाने क्यों दयाराम को लगा उसे चक्कर आ रहा है। वह जैसे किसी दुष्कल्पना के भंवर में पड़ गया हो। चारों ओर रतन सिंह की विधवा की गालियाँ तीर बिंधे पंछी की तरह फड़फड़ा कर उसके कानों में गिरने लगी थी।
मर जावे पालने वाला पोस्टमैन, तेरा की गोल देवता करे ऐसा ही तार कोई तेरे घर पहुँचा आवे, जिसने तुझे आंचल की छाया दी उसके सिर का साया उठ जावे, जिसने तेल लगाया उसके घर दिया जलाने को नहीं रहे तेल, जिसने नौनी चुपड़ी उसकी गाय भैंसों का बाँध उठा ले जाए, हाय जिसने।
दयाराम चीखने चीखने को हो गया। उसे लगा जसौत प्रधान की विधवा बहुत तार हाथ में लिए सिर के बाल फैलाए, उल्टी हथेलियों से माथा ठोकती और छाती कूटती सीधे उसके घर आ गई है, गाँव उसकी माँ के पास। फिर उसे ख्याल आया, तार लेकर तो पांडे जी गए हैं। थोड़ी राहत मिली उसे और वह गले की संदूक से कमर टिकाए लेट गया। लेटे लेटे सहसा उसे लगा वह कमस्यारी गाँव की तरफ़ जा रहा है। रतन सिंह की विधवा जंगल में घास काटने आई है और रो रही है। दो तारीख तार, सिर का छत्तर नारे, पीठी का आधार। यानी उसके सिर का छत्र, पीठ का आधार रतन सिंह कश्मीर की लड़ाई में मारा गया है। दयाराम की आँखों में फिर एक बार वह तार का लिफाफा घूमने लगा। उसने कल्पना में देखा, लिफाफे के एक कोने में लिखा है, तार मिले कमस्यारी गाँव के प्रधान श्री परम पूज्य जसोत सिंह नेगी को। भेजने वाला उनका बेटा रतन सिंह नेगी थ्री थ्री, जो कि लाम में फौद हुआ।
विधवा जयंतुली ने खुले बाल कंधे पर फैलाए लिए हैं और दयाराम का खाली झोला दर्राती से चीर डाला है और विकराल मुखाकृति बना चिल्ला रही है। इसलिए डाली थी पोस्टमैन तेरी चाय में दो मुट्ठी चीनी कि तू मेरी ज़िंदगी में बिस घोल जाएगा। इसलिए डाल दिया था अपने बालक के हिस्से का दूध भी कि तू मेरे बालकों के मुँह से बिलौती बिस्किट छीन लेगा। मर जाए पोस्टमैन तू और तुझे जन्म देने वाली के घर पहुँचे सरकारी तार। कल इसीलिए तूने बेचारे बूढ़े मास्टर को भेज दिया अपने हाथ का बजरा उसके हाथ में देकर। और दयाराम चीख उठा, पर दीदी, मैंने तो नहीं मारी तुम्हारी रतन सिंह को गोली। मुझ गरीब को क्यों गालियाँ देती हो? नहीं करूँगा आज से सरकारी तार पहुँचाने की नौकरी, नहीं करूँगा। अरे बुखार ज़्यादा चढ़ाया है क्या बेटा दयाराम? पोस्ट मास्टर ने उसे झकझोरा, फिर उसकी नब्ज देखते हुए बोला, तकदीर का तो कुछ कच्चा ही निकल आया यार दया बेटा। तार लेकर प्रधान जसोत सिंह नेगी के घर तेरी जगह पर मैं गया। अल्मोड़ा जो उनकी बेटी ब्याई है उसके लड़का हुआ है। <laughs> बेचारों ने खूब आव भगत की, ऊपर से आठ आने दक्षिणा दी कि ब्राह्मण आदमी हो, खुशखबरी लाए हो। ऐसी बढ़िया खीर खिलाई, पूर्ण तृप्ति हो गई। एक वक्त का सीता भी रख दिया।
दयाराम अपार विस्मय और मुग्ध मुग्ध सी खुशी के साथ पांडे जी को देखता रहा। चवन्नी जेब से निकालकर उसे देते हुए पांडे जी बोले,
चलने लगा था कि प्रधान की बहू प्रधान से बोली, चार आने दक्षिणा छोटे पोस्टमैन के लिए भी भेज दीजिए। अरे बड़ी लक्ष्मी बेटी है, चाय में भी इतनी शक्कर घोली।
दयाराम ने पंडित जी के चरण छू लिए, जैसे कि कोई प्रेत बाधा छूट गई हो। पांडे जी आराम से पाँव पसारते हुए बोले,
लेकिन यार पुत्र, खीर के अफारे में पनियारी अपने ससुराल की चढ़ाई चढ़ने की ऊर्जा नहीं रही। फिर वहाँ कमस्यारी में बजियानी जंगल की फर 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 हवा रही, सिर में तोप जैसी पड़ गई। अब तेरी चाची जी को किसी अगली ट्रिप में लाना पड़ेगा, अर्थात आज शाम के भोजन की तैयारी भी तुझे ही करनी है।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की कहानी? क्या दयाराम का वो डर लाजमी था? हमें जरूर लिखकर बताएँ hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। आप जहाँ कहीं भी हमें सुन रहे हैं, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक जरूर करें ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस न कर जाएँ। साथ ही Apple Podcasts और स्पॉटिफाई पर हमें रिव्यू और रेटिंग देना न भूलें। मिलते हैं अगले शुक्रवार एक और कहानी के साथ। Kahani Jaani Anjaani पॉडकास्ट में अपना योगदान देने के लिए जाएँ पियूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। यह पॉडकास्ट आपके ही योगदान का नतीजा है।
आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं Devanshi Batra. आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।